हेलो दोस्तों अरद्धारेस अकेडमी के यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आरेस पिरी भरती परिक्षा दोजार थेविस के नवीनतम पाथे करम के अनुसार राजस्तान कलास हसकर्ती के जो जो टोपिक सेलेबस में दे रखे हैं उन्हें सभी टोपिकों के अपन करमवाई जती महतो पूंट प्रस्न हैं वो पढ़ते हुए चल रहे हैं दोस्तों चार कलास है वो अपनी कंप्लीट हो चुकी है आज अपनी इसमें पांचवे नंबर की कलास है और टोपिक का नाम है बासा एवं साहित थे दोस्तों इस टोपिक से समंदित आज माँ आपको टोप सो प्रस्न है वो बताने वाला हूँ अगर आपने पिछली जो चार कलासे हैं वो नहीं देखिए तो आप प्लेलिस्ट में जाईए वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा आपको वहाँ जाकर पिछली जो कलासे हैं वो जरूर देखिए मैं यहाँ पे बताओं यह राजस्तान कलासे करती का सलिवस है यहाँ से सुरू होता है दोस्तों इधर नीचे की तरफ ठीक है अब इसके अंदर दोस्तों देखिए अपने चार कलास है वो कंपलीट हो चुकी है आज अपन पॉइंट नंबर तीन यह पॉइंट नंबर तीन है यहाँ पे कवर करेंगे भासा एवं साहिते राजस्तानी भासा की बोलियां राजस्तानी भासा का साहिते एवं लोक साहिते यह टोपिक और यह पॉइंट है वो आज अपन इसमें कवर कर रहे हैं दोस्तों और अध्यारेस अकेडमी की यूटूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में सेयर जरूर करें, तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं, भासा एवं साहिते से समंदित देखिए, पहला प्रैस्न है, निमने में से किस साहिते सेली में मारवाडी भासा का प्रभाव रहा है, जिसका सरो परतम परियोग चोधवी सताबदी में मिलता है, इसको राज दरबारों में पोचाने का सरे चारण वैबाट जातियों को जाता है, क आपको इसमें याद रखना है तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है ए नंबर का जो अप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उतर डिंगल सेली ठीक है आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें देखें डिंगल सेली में इतियास विश्यक सामगरी मुख्यत है कौन सी है तो वह है दोस्तों देखिए खियात, बात, विगत, पीडी, वन्सावली ये क्या है तो दोस्तों ये डिंगल सेली में इतियास विश्यक सामगरी है अब मैं आपे बोलू क्यात किसे कहते है तो आपने नाम तो सुनाए होगा दोस्तो मूनोत नैंडशी रिख्यात है दयालदास की विकानेरी राठोडारी ख्यात है ठीक है दोस्तो इसमें क्या होता है कि ख्यात के अंदर जो राजा होते है ततकालिन सासकों की दोस्तो वनसावली का चित्रन करके दिखाय जाता है उनकी मान मर्यादा क की वंसावली या विश्तरत विवरन सहीत लिखी जाती है जैसे राठोडों की वंसावली राजपुतों की वंसावली ठीक है अब यहां पे एक नाम आरा दोस्तों वात है यह वात है ठीक है वात किसे कहते हैं तो दोस्तों वारत का अरत होता है कथा या कहनी ठीक है जैसे प्र सार राजस्तानी साहिते बासा सेली की पर्थम भाग की विशेष्टा क्या थी तो पर्थम भाग की विशेष्टा है वो क्या थी तो दोस्तों देखिए यह एक हजार पचास से चोदा सो पचास इस्वी तक की थी जिसे महामारू गुजर सेली का हज गया है बिलकुल सही बात ह तिक है आगे देखिए यह साइते जेनवे धार्मिक रचना हो तक सिमित था बिलकुल सही है तो दोस्तो इसमें देखिए उपरोग दोनों ये दोनों भी दोस्तो इसमें क्या है बिलकुल सत्ते है तो इस प्रेस्टन का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें दि नमबर का option सहे तर कि यह सारे के सारे इसमें क्या है सोरी सीनमर का absorption है वे इसका बिल्कुल सहीद्टर थी यह आपकोस में याद रखना 8 और 20 इसमें क्या ही आगे देखिए दोस्तों इसमें राजस्तानी भासा साहिते के दूसरे चरण की विशेस्ता क्या थी दूसरे चरण की जो विशेस्ता है वो क्या थी वो अपने को बताना है ठीक है पहला चरण दोस्तों 1050 से 1450 तक और दूसरा चरण है वो दोस्तों 1450 से लेके 1857 तक चला बिल्कुल सही है इसमें जैन डिंगल लोकी क्रचनाओं का निर्मान अधिक रहा जिसमें संत साहिते लोक गाथाई ख्यात बात विगत वनसावली वचनी का दुआवेत लोक साहिते और लोक कलाओं पर साहिते लिखा गया बिल्कुल सही है दूसरा चरण की बात हो रही है यहाँ पे दूसरे चरण में 1650 से 1850 तक र की नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखे बहसा साहिते के तीसरे चरण की मुखे विशिष्टा रही है पहला चरण चला था दोस्तों 1050 से 1450 इसवी तक दूसरा चरण चला था 1450 से 1857 तक और तीसरा चरण चलता है दोस्तों 1857 से अब तक यानकी व कि रोधी भावना से युक्त थी बिल्कुल सही है इस काल के साहिते में विविजता अधिक आ गई और कहनी नाटक उपन्यास एकांग की अधिक अलेखन सुरू हुआ बिल्कुल सही है इस प्रेस्ट का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उप्रोक सभी इसमें क्या है सत्य कि कि अनबर का ओंप्सन विल्कुल सही उतर हो जाएगा इसक्स नंबर का पॉप्सन इसमें इसमें निम्न चाहिते की की विशेषता है कि वह सीय हुका hiç ग्रि down आंसर हो जाएगा वो है इसमें जैन साहिते ए नंबर का ओप्षन बिल्कुल सही उतर जाएगा आगे देखे जैन साहिते अधिकांस किस में लिखा गया तो दोस्तों ये लिखा गया प्राकरत में अपबरंस में और संस्कर्ट में तीन दों में लिखा गया तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उप्रोक सभी में डी नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर अगे देखिए बरतेस्वर बाहुबली रास के लेखक कौन है जिन में यानि कि जिसमें जैन तिर्टकर रिसबदेव के पुत्रों बरतेस्वर एवं बाहुबली में राजगद्दी के लिए हुए संगर्स का वर्णन है बताईए दोस दोस्तो साली भद्र सूरी कौन है साली भद्र सूरी तो इसमें राइट अंसर हो जाएगा ए नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा ठीक है साली भद्र सूरी आगे देखिए मित्रों इसमें मेरुट त। तूंग किस राजा के राजकवी थे बताईए चारो ऑपसन आपके सामने है ज़ल्डी से देख लीजे दोस्तो इसमे взять उसका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तो अपना इसमें परमार बोज के यह राजकवी थे A number का option बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए इसमें हमीर महा कावे के लेखक कौन है ये तो सबी को पताऊगा दोस्तो हमीर महा कावे के जो लेखक है वो है दोस्तो कौन तो नयान चंदर सूरी है ये हमीर महा कावे के लेखक है इसमें राइट अंसर हो जाएगा वो हैं B number का option बिल्कुल सही उतर आगे देखिए इसमें हमीर महा कावे में कहा के इतियास की जानकारी मिलती है तो दोस्तो हमीर कहा का सासक था तो ये सासक था दोस्तो कहा का रन्थंबोर का और उसके बारे में अपने को जानकारी मिलती है या निकिर अन्थंबोर के चोहान वंसकी अपने को इसमें जानकारी मिलती है D number का जो option है वो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए इसमें पर्तविराज विजय किस बहसा में लिखा गया था तो दोस्तो पर्तविराज विजय किस ने लिखा था ये तो सभी को बताऊगा दोस्तो पर्तविराज विजय जैनक बटे तो दोस्तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा तो दोस्तो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा वो है संसकर्त में लिखा गया था राइट आंसर C नंबर औप्चन सही उत्षर आगे देखे हमीर महा कावे कौन सी सतापदी की रचना है то दोस्तों ये पंदरवी सतापदी की क्या है रचना है हमीर महा कावे ये नंबर का उप्चन बिलकुल सही उत्षर हो जाएगा किस ने लिखा था नैए अन्चंदर सूर् द्वारा हमीर महाकावे की रचना किस बासा में की गई तो कौन सी बासा में की गई तो यह की गई दोस्तो शंसकर्ट बासा में आक basically के लेखक कौन सुदर्शन चरीतर के लेखक है वो कौन है तो वो है दोस्तो कवी चंदर सिखर कौन है कवी चंदर सिखर है ये सुदर्शन चरीतर के लेखक है तो इसमें B नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखे इसमें सुदर्शन चरीतर में कहां का उलेक किया गया ह विद्यानुराग का पता लगता है बताईए तो दोस्तो करमचंद वन्सोत किर्थम काव्यम में कहां के सासकों का वैभव वैविद्यानुराग का पता लगता है तो वो है दोस्तो विकानेर के सासकों का अपने को इसमें पता लगता है वंसोत किर्तम काम्यम नाम याद रखना आपको और बहुत ही अच्छा और सांदार प्रस्न है काफी बार ये प्रिक्षाओं में पूछा जा चुका है तो इसमें इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा वो है विकानेर के सासको का इसमें वंसावली के बारे में पता लगता है उनकी विद्धा नुराग वेबव का पता लगता है तो इसमें सी नंबर का उप्षन राइट आंसर हो जाएगा आगे देखे अमर सागर नामक गरंथ की गरंथ में किसकी जानकारी प्राप्त होती है राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें दोस्तों महाराना पर अमर सिंग वंसावली गरंत की रचना किसने की तो यह किती दोस्तो रंड शोट बटने तो इसमें सी नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर है आए देखे भी इस नमबर कावे से किसके इतियास का ग्यान होता है तो इसका राइट अंसर हो जाएगा वोह है दोस्तो इसमें महराना राज सिंग तो इसका राइट अंसर हो जाएगा एक नमबर का उप्शन बिल्कुल सही तर तेक है आगे देखिए इसमें 21 नमबर का प्रस्थन है महा काववे है तो ये भी दोस्तों कौन सी बासा में लिखा गया है तो ये भी संसकर्थ बासा में लिखा गया है तो इसमे राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर उप्शन बिलकुल से उत्तर आगे देखे इसमें राजप्रशस्ति की रचना किस माराना के आदेश से की गई तो कौन से माराना के आदेश से की गई राजप्रशस्ति की रचना तो यह की गई दोस्तों राज सिंग तो इसमें सी नंबर का उप्शन राइट अंसर हो जाएगा आगे देखिए राज पर राज प्रसस्ती की छटी सिला पर इसका समत क्या लिखा गया है बताए राज प्रसस्ती की छटी सिला पर इसका समत है वो क्या लिखा गया है राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें 1744 लिखा गया है B नमबर का जो उप्षन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा यह आपको इसमें याद रखना है आगे देखिए दोस्तो इसमें 785 इस्वी में लिखा कूवले माला गरंथ की रचना किसने की तो दोस्तो कूवले माला गरंथ की जो रचना है वो किसने की राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो उद्योदन सूरी तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें डी नमबर का जो अप्शन है वो इसका बिलकुल सेवितर हो जाएगा तो ये की गई थी दोस्तों कहां पर तो ये जालोर में की गई थी कुवलमला गरंद की रचना तो इसमें राइट आमसर हो जाएगा ए नमबर उप्षन बिल्कुल सही उत्तर नेक्स्ट आगे देखे इस तली बद्र रास गरंद की रचना किस विद्वान के द्वारा की गई थी बताएए यहाँ पे दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रसन पूछागिया है कि इस तली बद्र रास गरंद की रचना किस विद्वान के द्वारा की गई तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वह है दोस्तों किसके द्वारा तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें धर्म के द्वारा तो इसमें C नंबर का जो अप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखें इसमें किस गरंथ में कवी ने सची चंदन बाला और उसकी तरब से भगवान महावीर को किये गए आहरदान का प्रसंग उलेख है बताइए 29 नंबर प्रसन है इसमें देखें किस गरंथ में कवी ने सती चंदर बाला और उसकी तरब से भगवान महावीर को किये गए आहरदान का प्रसंग उलेख है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है चंदन बाला रास में दोस्तो आपको ये जानकारी प्राप्ते होती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बी नंबर का उप्शन बिलकुल सही उत्तर आगे देखें तीस नंबर का प्रसन है इसमें देखें कवी आसी गुने जीवदया रास वे चंदन बाला रास गरंथ की रचना कहां की गई दोस्तो कवी आसी गुने जीवदया रास वे चंदन बाला रास गरंथ की रचना है वो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो की गई दोस्तो जालोर में डी नंबर का उप्शन बिलकुल सही उतर हो जाएगा आगे देखें चर्चरी उपदेश रसायन र शर्चरी उपदेश रसायन रास काल सवरूप कुलकम आदी करंथों की रचना है वो किस ने कि थी तो यह किती दोस्तों जिंदत सूरी ने जिंदत सूरी ने ए नंबर का प्शन राईट जिन्दत सूरी का कार्य चित्र कौन सा इस्तान रहा है को रहा है तो वह रहा है तो इस मीर रश्श्तान रहा है, तो इसमें राइट आंसर बी नमबर का ओप्शन बिल्कुल सभी उत्तर हो जाएगा, ठीक है, अगे देखे दोस्तों अपना इसमें प्रबंद को से किस जैन साधु की रचना है, राइट आंसर हो जाएगा, वो है दोस्तोऔ जिंदत सूरी, जिंदत सूरी की रचना है यह प्रबंदगोस तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वह है डी नंबर उप्शन से उतर आगे देखे नेमिनात बारह मासा की रचना करने वाले कवी कौन से हैं राइट आंसर हो जाएगा वह है दोस्तों इसमें कौन सा तो वह है पलहन तो इसमें इस नमर का प्रेस ने इसमें देखिए ले मिनात बारहे मासा में किसका उले किए गया है बताइए, तो ले मिनात् समूंदर विजय के पुतर थे उनका विवाहे अगरशेन के पुत्री राजमती से होना ते था बिल्कुल सभी है जब भारत अगरशेन के महल पुंची तो बेज़ुबान जानवरों की आवाज सुनकर अत्यदिक दैभाव उत्पन हुआ बिल्कुल सही है ले मिनात सादू बनकर गिरनार पहुंच गए बिल्कुल सही है राइट आंसर हो जाएगा उप्रोक सभी कतन है वो इसमें सही है 36 नंबर का प्रेशन है इसमें देखे मानक के सुन्दर सूरी की रचना कौन सी है मानक के सुन्दर सूरी की रचना है, वो कोन सी है? Right answer हो जाएगा वो है, दोस्तो, मले सुन्दरी कथा, पर्थविराज, वागविलास, गुण वर्मा चरीतरे. तो इसका right answer हो जाएगा, उपरहक सभी, D number का option सभी में लिखा गया है. चारण कावे सामने तक किस रूप में लिखा गया है तो ये लिखा गया है दोस्तो दोहा, गीत, वीर कावे उपरोक सभी में लिखा गया है दोस्तो ये चारण कावे राइट आंसर डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर नेक्स्ट परत्विराज रासों के लेकक कौन है तो दोस्तों परत्विराज रासों के लेकक है वो कौन है तो वो है दोस्तों चंदरबरदाई चंदरबरदाई के द्वारा परत्विराज रासो गरंथ है वो लिखा गया है और इसमें परत्विराज चोहां तिरते के जीवन चरीतर एवं युद्धो का इसमें वंडन मिलता है ठीक है राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर आगे देखे परत्विराज रासो किस बासा में लिखा गया महा कावे है तो दोस्तों ये कौन सी बासा में लिखा गया महा कावे है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सी बासा में तो ये लिखा गया है दोस्तो हिंदी वासा में तो इसमें C नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा आगे देखे इसमें चंदर बर्दाई के कावे की कौन सी वासा सहली है दोस्तो चंदर बर्दाई के कावे की वासा कौन सी सहली की है इस प्रेसन का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो ये पिंगल सेली की है कौन से सेली की दोस्तो ये है पिंगल में रचित वीररस का महा कवे है तो इसमें बी नंबर का उप्शन बिल्कोल से उतरा आगे देखे चंदरबरदाई का जन्म कहा हुआ था चंदरबरदाई का जन्म है ये हुआ था दोस्तो लाहोर में सी नंबर का उप्शन राइट आंसर हो जाएगा लाहोर में चंदरबरदाई का जन्म हुआ था आगे देखे बिसल देव रासों के लेखक निमन में से कौन है तो वो है दोस्तों नर्पती नाले ठीक है नर्पती नाले इन्होंने बिसल देव रासों गरंत की रचना की थी और इसमें अजमेर के चोहान सासक बिसल देव यानि की विग्र राज चतूर्त एवम उनकी रानी राजमूती की प्रेम गाथा का इसमें वर्णन मिलता है तो इसका राइट आंसर ए नमबर उप्षन सही उत्र नर्पति नाले। आगे देखे नर्पति नालक किस जाती के कवी थे जिनोंने बिसल देव रासो लिखा, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये ब्रामन जाती के थे, सी नमबर का उप्शन बिल्कुल सईधर हो जाएगा आगे देखे इसमें बिसल देव रासों की कथा वस्तु में निम्न में से क्या है ये अपने को यहां पर बताना है तो यहां पर देखे दोस्तों कवी माग का समयकाल क्या माना जाता है तो यह माना जाता है दोस्तों सातवी सताब दी सातवी सताब दी माना जाता है कवी माग का समयकाल तो इसमें राइट आंसर ए नमबर उप्शन बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखे ए कानड़ दे परबंद की रचना किस ब्रामन कवी द्वारा की गई राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पदमनाथ तो इसक इसमें वो है बी नमबर का जो अप्शन है वो इसका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा जो कि आपको इसमें याद रखना है तीक है अच्छा प्रस्न है यह आगे देखे दोस्तों अपना इसमें देखे कानड़ दे परबंद गरंद का सम्मध है तो दोस्तों कानड़ परबं और उसके चरितर एवम वीरता का विस्तार पूरक वर्णन मिलता है इस कावे का आधार अलावदीन द्वारा जालोर पर आकरमन है जिसमें कानड़ देव और उसका पुतर वीरम देव तथा उसके साथी लड़ते हुए वीरगर्ति को प्राप्त हो जाते हैं बिलकुल सही है यह राजस्तानी पस्वी अपबरंस बोली में लिखा गया है बिलकुल सही है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें तीनों सही है तो इसका राइट आंसर डी नंबर का उप्शन बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा यह आपको इसमें याद रखना है ठीक है और देखिए दोस्तो इसमें 48 नंबर का प्रेस ने मुनोत नेंड सी जोधपूर के किस माराजा की सेवा में कारे रथ था तो दोस्तो इस प्रेसन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें कौन सा बताईए तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दो इसमें राइट अंसर हो जाएगा वह इसमें यह नंबर का जो उप्शन है वह इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा त्यका है आगे देखें मित्रों इसमें जिनिक संगठन युद प्रनाली राजपुत समाज की विशेस्ता तथा धार्मिक माननेताओं पर तो दोस्तों इन सभी की जानकारी मिलती है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा उपरोक्त है सभी आगे जोरु का नाली नंबर का प्रस्त पाश्टी और राजे का घजए टियर भी कहते हैं निम्न में में से किसे जो जोध्पूर राजे का घजए टियर भी कहते हैं तो इसका बिल्कुल गerm cassbery तोंट ऑं से और हो जायगा वह तोस्तों है याप swagम को इसमें याद रखना दिक्त तो अपना इसमें नैण श्रीक हात में निमन में से किस चित्र की इतियास की जानकारी मिलती है तो कुन से चित्र की जानकारी मिलती है तो यहां पर देखेए राजस्तान, गुजराड, काठियावार, कच's, बग्यलकंड, बुंदेलकंड, मदे बारत, इन सभी की दोस्तों मिलती है यह आपको इसमें याद रखना है तो इस प्रेशन का जो राइट आंसर हो जाएगा वह है दोस्तों अपना इसमें कौन सा तो वह है उप्रोक्त सभी की ठीक है आगे देखिए इसमें मुनोत नैंडशी का सम्मध में सत्य कथन क्या है वह अपने को यहां पर बताना है तो यहां पर देखिए दोस्तों अच्छा प्रस्न है ये भी देखिए नैंडशी माराजा जच्वन सिंग पर्थम के दिवान थे इनका भाई सुंदर दास्था जो भी इनके साथ पद पर था बिल्कुल सही है माराजा ने दोनों भाईयों को औरंगाबाद में जेल में डा सुर्जोदपूर जेल में कटार गोपकर आत्मत्या कर ली बिल्कुल सही है तो इसमें राइट अंसर हो जाएगा डी नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा तीक है सही है इसमें आगे देखिए राजस्तान के राजाओं द्वारा बिना युद किये मुलक के उपर आयो अंग्रेज मुलक के उपर इस ग्रंट की सोरी इस गीत की रचना की थी किसने तो दोस्तों बांकी दास ने तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उतर आगे देखिए बांकी दास की ख्यात में निम्न में से किन सहरों क कि इस्तापना का विश्तरत विवरन मिलता है तो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए इसमें पच्पन नंबर प्रेस ने निम्न में से किस ग्रंट से पता चलता है कि विकानेर के महाराजा रतन सिंग ने विक्रम समत 1885 में गया के तिर्थिस्तान पर अपने परमुक समन्तों की बैठक बुलाई थी और उनसे यह परतिग्या करवाई थी कि वे भविश्य में अपने सिसु कन्याओं का वद नहीं करेंगे बताइए यह कौन से गरंट से अपने को यह जानकारी प्राप्त होती है तो यह जानकारी प्राप्त होती है दोस्तों बांकी दासरी की ख्यात से अपने को यह जानकारी प्राप्त होती है तो अपना इसमें राइट आंसर सी नंबर उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे दे दोस्तो इसमें भीकानेर नियासत के इत्यास का उलेक मिलता है a number का option टोप्शन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा आगे देखे देखें कर से किसके दर वारी कभी दे धर बारी कभी ते दोस्तों एकानेर के रतन संग दर बारी कभीथे देयालडास आगे देंडीयों के ख्यात में कहा best जाजाओं का तथा वहां के इतियास का वर्णन है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो अपना इसमें जोधपूर सी नंबर का जो उप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उतर हो जाएगा जोधपूर आगे देखे मुंडियार की ख्यात को अन्य किस नाम से जाना जाता है तो वह है दोस्तो राठोडो की ख्यात के नाम से जाना जाता है वी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखे इसमें देखे साथ नमबर का प्रशन है इसमें देखे यह सारंगदर है ठीक है सारंगदर किस सताबदी में संसकर्ट राजस्तानी कवी के थे बताईए सारंगदर किस सताब दीके संसकरते वहन राधस्तानी कवी थे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो अपना इसमें चोद्वी सताब दीके थे सारंगदर ठीक है तो इसमें राइट आंसर ए नमबर उप्शन बिल्कुल सहीतर हो जाएगा आगे देखिए इसमें सारंगदर ने निम्न में से कौन सा गरंथ लिखाता तो सारंगदर ने कौन सा गरंथ लिखाता तो दोस्तों बताईए राइट आंसर हो जाएगा वह देखिए हमीर रासो हमीर कावे इसमें देखिए सारंगदर सहीता सारं सामें लिखा गौल क्या गौए गरंथ है दोस्तों संस्कर्ट अका यह गरंथ है इसमें 29 बीनमब्र का उप्षन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए इसमें 64 नमबर का प्रेस ने सारंगदर द्वारा रचित राजस्तानी बासा का गरंथ कौन सा है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें हमीर रासो और हमीर का वे तो इसमें राइट आंसर हो उप्रोग दोनों सी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखे निम्न में से किस गरंत में रन्थंबोर के राजा हमिर देव चोहान और अलावदिन खिलजी के बीच हुए युद का ओजस्वी वर्णन है तता हमिर के सेनापती उजल की वीर परतिग्या का बनन मिलता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो मिलता है दोस्तों कौन से गरंत में तो हमीर रासों में ये अपने को मिलता है ठीक है हमीर रासों में तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा हमीर रासो किसके दौरा लिखा गया है जोद राज के द प्रेमा खान कावे गरंथ कौन सा है तो वह दोस्तों हनसा वली भी सल्देव रासो डोला मारूरा दुहा यह तीनों दोस्तों प्रेमा खान कावे गरंथ है डी नंबर उप्सन राइट आंसर हो जाएगा उपरोक सभी आगे देखें कुमान रासों में कहां का इतियास का कावे साली है दोस्तों पिंगल ठीक है कुमान रासों की रचना है वो किसने की दल्पत विजे ने और पिंगल बासा में इस गरंथ में मेवाड के बपारावल से लेके महराजा राज सिंग तक के वंसावली यह सासको का वर्णन है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसम उपने वो है दोस्तों अपने इसमें नलश सिंग सी नंबर का उप्षन राइट अंसर हो जाएगा अगे देखे विजब आपाल रासों में किसका उल्लेक है तो दोस्तों कैरोली के यद वनसी राज्य का पिंगल सेली में ठीक है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का उप्शन बिल्कुल से उत्र हो जाएगा तीक है आगे देखे इसमें देखे वीर मायन की कथावस्तु क्या है वीर मायन की कथावस्तु है वो क्या है वो अपने को यहां पर बतानी है तो दोस्तों यहां पर देखे इसमें इसमें मंडोवर के राय मलिनात के पुत्र जगमाल और उनके बतीजे विरम जी की वीता का वर्णन है यहां वीर रस्ट प्रधान कावे है इसके रचेता बादर डाड़ी है बिल्कुल सही है तो इसमें सारे के सारे हैं वो सही है यहां पे वीर मायन की बात हो रही है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा उप्रोक्स अभी डी नमबर उप्शन बिल्कुल सही उत्रा आगी देखिए परत्विराज रासों के लेकर चंदरबर्दाई को बंदी बनाए जाने पर किसने इसे पून किया था किसने इसे पून किया था यानि कि परत्विराज रासों गरंथ कंप्लेट नहीं हुआ था उससे पहले ही चंदरबर्दाई को बंदी बना लिया गया था तो यहां पर इस्प्रेशन का राइट आंसर हो जाएगा तो बाकी बचाओवा गरंथ है वो किसने पूरा किया था तो वो किया था दोस्तों ज दयाल की कविता राजस्तान की किस बासा में है तो बताइए संत दादु दल दयाल की कविता है वो राजस्तान की कौन सी बासा में है सही उत्तर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों डूंडानी बासा में सी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर आगे देखे बालिंद जी किन के सिस्य थे जिन्होंने आरिलो नामक गरंद की रचना की बालिंद जी किसके सिस्य थे जिन्होंने आरिलो नामक गरंद की रचना की तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दादू जी की तो इसमें बी नंबर उप्शन बिल्कुल सही उतर है आगे देखे चर भी दोनों सही है सी नंबर उप्सन बिल्कुल सही उतर आगे देखे इसमें संत रामदास दयालदास दरियाव जी बालक राम आदी किस संपरदाय के इतियास कार माने जाते हैं इस संपरदाय के साहितेकार माने जाते हैं इस प्रीषन का राइट आंसर हो जायगा, वो है दोस्तो राम सनही संपरदाय के ये माने जाते हैं तो इसम्हें राइट आंसर, एंघनों बिल्कुल सही उत्तर हो जाते गा आगे देखे इसमें सगुन कावेधारा के कवी राजस्तान के कौन से हैं तो वो हैं दोस्तो अगरदास जी, नाबादास जी, क्रिशन दास, पेहरी तो इसका right answer हो जाएगा वो है उपरोक्त सभी तो इसमें right answer हो जाएगा D number का option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ठीक है आगे देखे दोस्तो अपना इसमे मेरा भाई की फुटकर रचना में किस बासा का परभाव रहा बताएए मेरा भाई की फुटकर रचना में किसका परभाव रहा तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो किसका तो बरजबासा गुजराती और खड़ी बोली तिनों कर रहा तो इसमे right answer हो जाएगा वो है इसमें D number का option बिल्कुल सही उत्तर वो प्रोकते सभी का आगे देखे गीत गोविंद की टिका नर्शी जीरो मायरो सत्य भामाजी नुर्वुसनू राग सोरटे एवं राग गोविंद आदी गरंथो की रचना है वो किसने की तो इन सभी गरंथो की रचना है वो दोस्तो मीरा भाई ने की थी ए नंबर का option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखे नागरिदास या सावंद सिंग किस बासा के प्रकांड विद्वान माने जाते हैं ये माने जाते हैं दोस्तों संसकर्ट फार्शी और ब्रदबासा संसकर्ट फार्शी और ब्रदबासा इनके ये विद्वान माने जाते हैं नागरिदास या सावन सिंग तो इसमें राइट आंसर डी नंबर उप्शन बिल्कुल से उतर आगे देखे सुंदर कुवरी के संबंध में सत्य क्या है तो देखे यह किसंगड के राजा राज सिंग की पुत्री थी इनके भाई नागरिदास थे पती रागोगड के बलवन सि थे इन्होंने नेहनीदी संकेत यूगल रंग जर गोपी महत्मे रस पूंज प्रेम संपूट जैसे ग्यारा गरंथों की रचना की सुंदर्पूरी ने इनकी रचना है बक्ति और प्रेम प्रधानने है बिल्कुल सही है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा उप्शन बिल क्या है वह अपने को बताना है तो देखिए राव जैच्छी रोचंद बिठू सुझा के बारे में यह बात हो रही है तो देखिए इसका रचनाकाल पंद्रासो इक्राणम से पंद्रासो ठाणम के बीच माना जाता है इस गरंत में बाबर के दितिये पुत्र कामरान जो पं सबी की जानकर यह अपने को इसमें मिलती है और यह सारे के सारे कथन सही है राव जैच्छी रोचंद बिठू सुझाने लिखा था आगे देखिए इसमें पसाव क्या है काफी बार परिक्षाओं में यह प्रेशन पूछा जा चुका है कि पसाव क्या है तो पसाव दोस्तो गुन आगम गुन भागवत हंस निंदा इस्तुती रास कैलास आदी गरंतों की रचना किसने की तो आदी गरंतों की जो रचना है यह की थी दोस्तो इस सरदास ने सी नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा इस सरदास आगे देखिए गुन रुपक राव अमर स सिंग का दूहा वह विवेक वारता के लेखक कौन है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कवी के सवदास ए नंबर उप्षन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा कवी के सवदास आगे देखिए राठोड पर्च्विराज के समंध में सत्य क्या है तो यहां पर देखे ये विकानेर नरेश राव कल्यान मल के पुतर थे राइसिंग इनके बड़े बाई थे इन्होंने डिंगल बासा में कई गरंथों की रसना की थी इनके प्रमुक गरंथ बेली कृष्ण रुक्मनिरी दसम भागवत रादुः गंगा लहरी वसुदेव इसमें वसुदेवराउत तता दसरत देवराउत थे इनके दोस्तों पुरमुक गरंथ तो यह सारे के सारे हैं वो इसमें सही है परत्विराज राठोड की आप बात हो रही है तो इसमें डी नंबर का उप्शन राइट आंसर हो जाएगा अगे देखे वेली कृष्ण रुक प्रदान है इसमें वीर वीर भत्स रसो का वननन है और यह डिंगल बासा में है बिल्कुल सही है इसमें राइट आंसर हो जाएगा सभी डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखे वेली कृष्ण रुकमनेरी गरंथ में परतम प्रकासन किसके संपादन किस ने किया था तो इस परतम प्रकास का तो संपादन है यह किया था दोस्तों डॉक्टर टैक्सिटोरी ने तो इसमें राइट आंसर ए नंबर ओप्शन सही उतर हो जाएगा आगे देखे वेली कृष्ण रुकमनेरी गरंथ का दूसरी बार प्रकासन किस ने किया दूसरी बार प्रकाशन किया था दोस्तों किसने तो ये हिंदुस्तानी एकेडमी परियाग इन्होंने दूसरी बार प्रकाशन किया था तो इसमें C नमबर उप्सन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखे इसमें त्रियानम नमबर का प्रेस ने वेलिक किर्शन रुकमनी दी गरंत के दूसरे प्रकास्टन का संपादन किया किसने किया था राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो किया था सूर्य करनपारीक वैठाकुर राम सिंग तो इसमें बी नमबर का उप्सन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए इसमें निम्न मेंसे सुमेलित नहीं है तो कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है तो यहाँ पर देखिए दसम भागवतरा दुहा इसमें चोरासी दोए हैं जो कृष्ट बक्ती से समन्दीत है बिल्कुल सही है दसरत राउत बगवान राम की स्थूति के पचास दोए हैं बिल्कुल सही है गंगा लेरी असी दोए गंगा जी की महीमा तो दोस्तो इस प्रेशन का राइट आंसर होजाएगा सब ही सुमेलित हैं डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही हुतर होजाएगा आगे देखें कवी दुर्षा आड़ा का समन्द किस जिले से रहा है राइट आंसर होजाएगा वो है दोस्तों इसमें जोद्पूर से ए नंबर का ओप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा जोद्पूर से आगे देखे डिंगल सहली में विरुद छतरी किर्तार बावनी और स्रीकुमार अजाजीनी भूचर मोरी नो गजगत नामक गरंतों की रचना की बताए किसने की थी इन ग आंसर हो जाएगा आगे देखे इसमें निम्न में से कौन से चारन कवी जो मुगल दर्बार में थे जिनको अकबर ने लाक पसाओ पर दान किया तो इस प्रैसन कराई टांसर हो जाएगा वो है दोस्तों दुसाड़ा ए नंबर का ओप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आ आगे देखे कवीवर बिहारी 21 महराजा के दर्बारी कवी थे तो यह कौन से महराजा के दर्बारी कवी थे यह थी दोस्तों मिर्जा राजा जैसिंग के दर्बारी कवी थे कवी बिहारी है आगे देखे बिहारी सचसाई के समंद में सब्ते कथन कौन सा है तो बिहारी सचस सा ब्रज है बिल्कुल सही है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा उप्रोक्स अभी है वो इसमें क्या है सत्य है तो दोस्तों प्रेस्ट ना आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताएं और अरध्यारेस अकेटमी की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तब आएं वीडियो के लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में जय हिन जय भारत